अगर आप मेरी तरह बालों में ट्रीटमेंट कर लेते हैं ना तो यकीन मानिए आपके कभी भी ज़िंदगी में बाल नहीं झड़ेंगे, कभी गंजापन नहीं होगा और कभी भी hair growth नहीं रुकेगी। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर मेरी बताई हुई रेमेडी अगर आप फॉलो कर रहे हैं तो आपके बाल दिन पे दिन लंबे होते रहेंगे, दस गुना लंबे होंगे। और हालाँकि अगर आपके बाल जड़ से निकल कर आ रहे हैं कुछ इस तरीके से, तो आपके बालों का जो जड़ से निकलना है वो पूरी तरीके से रुक जाएगा और आपके नए बाल आना शुरू हो जाएंगे। और कई बार ऐसा कमेंट आता है कि हमें बिल्कुल नेचुरल रेमेडी बताएं जिस जो हमें बाहर से प्रोडक्ट खरीदने ना पड़े। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए बहुत ही बेहतरीन रेमेडी लेकर आई हूँ जिसके इस्तेमाल से आपके बेबी हेयर आना शुरू हो जाएंगे और जो हेयर फॉल है वो पूरी तरीके से रुक जाएगा, आपके बालों का झड़ना जो है पूरी तरीके से बंद हो जाएगा, क्योंकि ये हर दूसरे तीसरे व्यक्ति में देखने को मिल रही है हेयर फॉल की सबसे ज़्यादा समस्या। तो इस रेमेडी को किस तरीके से बनाना है उससे पहले मेरी बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी यूज़फुल लगे, थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स लोगों में ज़रूर शेयर करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, इस रेमेडी को बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। हमने बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से इस रेमेडी को तैयार किया है और जो भी रेमेडी हम जो भी इंग्रेडिएंट ले रहे हैं वो आपके घर पर मौजूद होंगे और एकदम नेचुरल, ठीक है। तो हमें इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें सबसे पहले लेना है एलोवेरा की लीव्स, ठीक है। मैंने यहाँ पर एलोवेरा की लीव्स ली है और उसके कांटे निकाल रही हूँ और इसको जो है आप इस तरीके से काट लीजिए और इसका पल्प निकाल लीजिए। पल्प निकालना बहुत आसान है, आप ऊपर की इसकी परत हटा लीजिए और आप चम्मच की मदद से भी आप जो है पल्प निकाल सकती हैं। जिस तरीके से मैं निकाल रही हूँ आप इस तरीके से निकाल सकती हैं। सबसे आसान तरीका होता है। एलोवेरा हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है और अब तो एलोवेरा हर घर में मौजूद है, तो आपको बाहर कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास नहीं है तो आप मार्केट वाला यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप नेचुरल यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिर इसको आप मिक्सी जार में इसका जो पल्प है वो ऐड कर लीजिए और इसको अच्छे से पीस लीजिए। उसके बाद आपको पानी गर्म करना है। पानी गर्म कर लीजिए अच्छे से और उसमें रख दीजिए कटोरी और उसमें मैं ऐड कर रही हूँ कोकोनट ऑयल। वन टाइम के लिए बना रहे हैं और ये रेमेडी आप जब भी लगाएं तो ताज़ी ताज़ी ही बना के लगाएं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर दो से तीन चम्मच कोकोनट ऑयल लिया है और जो मैंने इसमें एलोवेरा पीसा था, ग्राइंड किया था, वो इसमें ऐड कर रही हूँ। जब तक तेल और एलोवेरा आपस में मिल नहीं जाते, हमें जब तक चलाना है और इसे गर्म पानी में रखा रहने देना है। हमें थोड़ा सा गुनगुना ही अपने बालों में लगाना है। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल। अगर आप चाहते हैं कि आपके बाल ज़मीन तक लंबे हों, कमर तक लंबे हों या फिर घुटनों तक लंबे हों, तो आपको एसेंशियल ऑयल ज़रूर से ज़रूर जो है यूज़ करना चाहिए, वो भी रोज़मेरी, ठीक है। तो मैं यहाँ पर तीन से चार बूंदे रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल की ऐड कर रही हूँ। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद जो है अपने बालों में अप्लाई करेंगे। मैं अप्लाई कैसे करूँगी ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कई बार हम हाथों से लगाते हैं, कॉटन से लगाते हैं, लेकिन इस बार मैं ड्रॉपर की मदद से अपने बालों में लगाऊँगी। इससे क्या बेनिफिट होगा कि इजीली पूरी मांग में बहुत अच्छे से अप्लाई होता है और मसाज बहुत अच्छे से होती है, ठीक है। तो ये जो रेमेडी हमारी बनकर तैयार हो गई है, आप अपने बालों को पहले अच्छे से कॉम कर लीजिए। आप अपने बालों को कंघा कर लीजिए ताकि जो भी उलझने आपके बालों में से निकल जाएं और इजीली आप इस एप्लीकेशन को कर पाएँ, ठीक है। तो मिक्सिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद मैं यहाँ पर ये ड्रॉपर ले रही हूँ, इसकी मदद से ही अपने पूरे बालों में अप्लाई करूँगी। इस तरीके से ही आपको अप्लाई करना है। फ्रेंड्स देखिए, मैंने नारियल का तेल इसलिए लिया है क्योंकि नारियल का जो तेल है वो रूसी से निजात दिलाता है सबसे पहले, साथ ही साथ बालों को बढ़ाने में भी मदद करता है और इसमें होते हैं एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ज़रूरी विटामिन्स होते हैं, फैटी एसिड होते हैं जो कि बालों को मजबूत बनाने के साथ साथ पोषण भी देते हैं। अगर हम अपने बालों पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते हैं तो जाहिर सी बात है डैंड्रफ हो जाता है, बालों का झड़ना शुरू हो जाता है, दो मुँहे बाल हो जाते हैं, आज समय सफ़ेद बाल होने लगते हैं। तो ये सारी जो प्रॉब्लम है वो होना बंद हो जाएंगे अगर आप ये वाला ट्रीटमेंट लेते हैं। वहीं हमने इसमें एलोवेरा का पल्प इस्तेमाल किया है, तो इसमें ऐसे एंजाइम होते हैं जो कि स्कैल्प की डेड स्किन को रिपेयर करने में बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। साथ ही साथ ये कंडीशनर के लिए के लिए बहुत अच्छा होता है, ये बालों को मुलायम व चमकदार भी बनाता है। तो एक तरीके से ये जो चीज़ें हैं हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और हमारे स्कैल्प के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आप इस तरीके से ड्रॉपर की मदद से लगाते हैं तो इससे क्या होगा, आपके जड़ों तक जो है पोषण जाएगा और आपके बाल मजबूत होके निकलेंगे और आपके बालों में मजबूती आएगी, चमकदार बनेंगे। तो आपको ये करना कब है, आप ये नहाने से पहले 30 से 40 मिनट पहले लगा लें अपने बालों में और उसके बाद जो है आपको अपने जो कोई भी शैम्पू है, जो जिस शैम्पू से आप हेयर वॉश करते हैं उस शैम्पू से हेयर वॉश कर देना है। रोज़मेरी जो हमने एसेंशियल ऑयल ऐड किया, ऑप्शनल अगर यूज़ है तो डाल सकते हैं, नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। और आपको अपने बाल नेचुरल तरीके से ही सुखाने हैं, आपको कोई भी ड्रायर का यूज़ नहीं करना है। वीक में 2 या 3 बार इस रेमेडी का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप 15 दिन में ही देखेंगे आपके बालों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस हो जाएगा, आप बहुत अच्छे हो जाएंगे आपके बाल, आपके बालों में वॉल्यूम आ जाएगा और आप यकीन मानिए कि आप खुद इस रेमेडी को लगाना पसंद करेंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की रेमेडी जो है यूज़फुल लगी होगी। जो आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन पहुंचे आपको सबसे पहले और आप मेरी वीडियो को देख पाएँ। और फ्रेंड्स, अगर आप इस रेमेडी के बारे में कुछ भी पूछना चाहते हैं, कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.